संसत में मोधी सरकार के खिलाब अविश्वास त्रस्ताव के पक्ष में बोलते हुए कॉंग्रेस अद्यक्ष राहूल गांदी ने मोधी सरकार पर एक एक कर कई सारे आरोप लगाए और सरकार को कटखरे में खड़ा कर दिया मगर एक वक्त ऐसा भी आया जब सदर का माहोल हैरान करने वाला था आज सदर में राहूल गांदी ने कुछ ऐसा किया उस शैन को जिसने भी देखा उसके जहन में वो पल कैद हो गया दरसल राहूल गांदी अविश्वास प्रिस्ताव के पक्ष में बोलते वे अचानक पीएम मोदी के करीब चले गए और उन्होंने पीएम मोदी से हाथ मिलाया और उन्हें जादू की जप्पी दी जिसके बाद सियासत गर्मा गई पूरा का पूरा विपक्ष और आपके बहुत सारे लोग मिलकर प्रदान मंत्री जी को चुनाओं में हराने जा रहे हैं आप सोचोगे आप सोचोगे कि मेरे दिल में प्रदान मंत्री के खिलाफ आप सोचोगे कि मेरे दिल में प्रदान मंत्री के खिलाफ घुस्सा है, थ्रोध है, नफ्रत है मगर मैं आपको दिल से कहता हूँ मैं प्रदान मंत्री, बीजेपी और RSS का बहुत आभारी हूँ कि उन्होंने मुझे कॉंग्रेस का मतलब समझाया कि उन्होंने मुझे हिंदुस्तानी होने का मतलब सिकाया हिंदुस्तानी का मतलब पुम्हारे कि लाप कोई भी कर दे झूटी बात बोले, डाली दे, लाटी मारे तम्हारे दिल में उसके लिए प्यार होना चाहिए ये आपने नरेंद मोदी जी और बीजे पी आरेसेस ये आपने मुझे सिखाया और इसके लिए मैं आपको दिल से अंदर से धन्यवाद करना चाहता हूँ कि आपने मुझे मेरा धर्म सिखाया आपने मुझे शिव जी का मतलब समझाया और आपने मुझे हिंदू होने का मतलब समझाए इससे बड़ी बार हो ही नहीं सकती है और इसके लिए मैं आपका धन्यवाद करता हूँ ये ये हमारे देश का इतियास है ये प्लीज ये हमारे देश का इतियास है और मेरे अंदर आपके अंदर मेरे नफरत है आपके अंदर मेरे लिए गुसा है आपके लिए मैं पपू हूँ आपके लिए आपके लिए मैं अलग-अलग गाली दे सकते हो मगर मेरे अंदर आपके खिलाफ इतना सभी गुसा इतना सा भी क्रोथ, इतनी सी भी नक्राइब नहीं है मैं कॉंग्रेस हूँ और ये सब कॉंग्रेस है और कॉंग्रेस ने और इस बावना ने इस देश को बनाया है इस बात को आप कभी मत भूलिए और ये बावना आप सब के अंदर है और इस बावना को मैं आप सब के अंदर से निकालूँगा एक एक करके मैं आपके अंदर से आपके अंदर जो प्यार है उसको निकालूँगा और आप सब को कॉंग्रेस में बदलूँगा दान्यवाद, नमस्कार येस तिरमला जी मुझ पिसके नहीं, तो नहीं, विर्बाला जी आप कर दो नहीं है कि ये किसे इनकी स्क्रिप्ट लिखी है आज तो अमिता बचन को भी फेल कर दिया है बॉलीवूड के नई हीरो आज सांसद के पटल पे आज पैदा हुए है तो मुझे लगता ये दिली नहीं इनको मुंबई बहुत जल्दी जाना चाहिए तिरी नरेंदर मोधी जी ने क्या सी सबका साथ सबका विकास अच्छे दिन होणगे और पिछले पंजामी न्यादे विच पूरे मुल्क नू फिरक्यांच वंड़न दी कोशिश कीती है एजडी सारी चोने उनू ए तार्मेक्तरू विकरणते लड़ना चारे ने ते राहुल संदेश देना चारे सी प्रदानमंत्री जी नों कि उसी समाज टोडना जोटने है और साधी सोच ए है कि चाए साथा कोई राजनेतिक प्रतिद्वन्ती भी हुए ओ साठा राजनेतिक प्रतिद्वंदी यो साठा दुश्मन नहीं है और इसलिए उन्ना ने सरकार दिया एस देश नो प्यार नाल चलोन दी लोड है, जड़ा थोड़ा समा बचया है मोधी सरकार दा, तुसी समाज नो तोड़न दी कोशिन ना करो, समाज नो जोड़न दी कोशिश करो.